तो चैप्टर के शुरुआत में ही हम लोग को पढ़ना है मानव नेत्र। तो मानव नेत्र के बारे में सारे चीज हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। मानव नेत्र, जैसा कि तुम जानते हो कि हम लोग अपने नेत्रों के द्वारा पूरे संसार में सारे चीजों को देख पाते हैं। तो मानव नेत्र हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है और इसके स्ट्रक्चर को ये कैसे फंक्शन करता है, ये सारी चीजें हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो तुम देख सकते हो मानव नेत्र एक अत्यंत मूल्यवान एवं सुग्राही ज्ञानेंद्रिय, यह ज्ञानेंद्रिय है तो तुम्हें पता ही होगा, और इसके द्वारा हम चीजों को देख सकते हैं। यह कैमरे की भांति कार्य करता है। हम इस अद्भुत संसार के रंग बिरंगे चीजों को इसी के द्वारा देख पाते हैं। तो यहां पर सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले इसके स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे। किसके स्ट्रक्चर को? मानव नेत्र के स्ट्रक्चर को। और उसके बाद एक एक चीज का यहां पर क्या पढ़ेंगे, फंक्शन पढ़ेंगे। तो जैसा कि तुम देख सकते हो यहां पर मानव नेत्र के स्ट्रक्चर को दिखाया गया है। तो सबसे पहला जो ऊपर का भाग दिख रहा है तुम्हें, ये देखो, ये ऊपर का जो भाग दिख रहा है उसे हम लोग बोलते हैं कॉर्निया, यानी कि स्वच्छ मंडल। सबसे ऊपर क्या हो गया, कॉर्निया, यानी कि क्या हो गया, स्वच्छ मंडल, जो कि बाहरी परत होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, उसके बारे में अभी हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर दूसरा भाग है तुम्हारा परितारिका। ये देखो, ये है परितारिका, ये वाला दिख रहा है परितारिका, और यहाँ पर होता है पुतली। तो बहुत अच्छे से मैं दिखाऊंगा तुम्हें आगे कि परितारिका कैसा होता है और पुतली कैसा होता है, वो पूरा दिखाऊंगा। ये देखो, यही है परितारिका और ये क्या है, पुतली। समझ में आ रहा है? सबसे पहला बाहरी भाग क्या हो गया, स्वच्छ मंडल। उसके बाद यहाँ पर ये है परितारिका और बीच में क्या है, पुतली। इसके बाद देखोगे यह है क्रिस्टलीय लेंस। यहाँ जो दिख रहा है ये क्या है, ये है क्रिस्टलीय लेंस। और इसके बाद यहां पर जो दिख रहा है इस तरीके से संरचना, ये देखो, ये जो संरचना है, यह संरचना क्या है, पक्ष्माभी पेशियां दिख रहा है। ये क्या है, पक्ष्माभी पेशियां। तो यहां पर तुम्हें बहुत अच्छे से नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, आगे हम लोग एक एक के बारे में चित्र को भी देखने वाले हैं और उसको पढ़ने भी वाले हैं। और यहां पर देखोगे यही है तुम्हारा दृष्टिपटल, जिसे हम लोग बोलेंगे रेटिना। फिर देख सकते हो ये दृक् तंत्रिका है, ठीक है, ये क्या है, दृक् तंत्रिका, ऑप्टिक नर्व है। और यहाँ पर द्रव भरा हुआ है जिसको हम लोग बोलेंगे कचाभ द्रव। और यहाँ पर देख सकते हो नेत्रोद है। तो यहाँ पर ये भी दो चीजें हैं जिसके बारे में थोड़ा बहुत हम लोगों को जानकारी ले लेना है। तो लगभग यहाँ पर जो नाम है वह तुम्हारे दिमाग में आ गया होगा। अब एक एक चीज को हम लोग को बहुत अच्छे से देखना है, एक एक स्ट्रक्चर और उसके फंक्शन को हम लोगों को देखना है। तो चलो एक एक करके हम लोग देखते हैं। तो सबसे तो सबसे पहले जो नेत्र का हम लोगों को भाग पढ़ना है वह क्या है, कॉर्निया। कॉर्निया या फिर स्वच्छ मंडल, ठीक है। तो यह क्या होता है, जैसे मैंने बताया यह एक ट्रांसपेरेंट लेयर होता है जो कि आंखों के ऊपर होगा। तो देख सकते हो यह नेत्र के डायफ्राम के ऊपर स्थित एक पतली झिल्ली होती है, और यह जो पतली झिल्ली वह क्या होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, मतलब प्रकाश उससे आर पार जा सकता है।
तो यही है तुम्हारा, यहाँ देख सकते हो सामने से एक ट्रांसपेरेंट लेयर होगा जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, उसे ही हम लोग बोलेंगे कॉर्निया। अब कॉर्निया के कार्य को देख सकते हो, इसी से होकर नेत्र में प्रकाश प्रवेश करता है या नेत्र का सबसे नाजुक भाग होता है। तो ये सिंपल सा था कॉर्निया, इसके बारे में तुम्हें ज्यादा नहीं पूछा जाता है। तो इसके कार्य में और भी लिख सकते हो कि यह बाहरी तत्वों से रक्षा करता है, नेत्र को चिकनाहट प्रदान करता है, यह आंख को बाहरी आघात से ही बचाता है। तो कौन बचाता है? कॉर्निया। लेकिन इसके बाद का जो भाग है वह है परितारिका, आइरिस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आइरिस और प्यूपिल ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ध्यान से तुम्हें समझना होगा। तो तुमने देखा होगा जो आंखों का रंग होता है, देखो यहाँ पर ये जो भाग दिख रहा है बीच में एकदम काला काला, उसी को हम लोग बोलते हैं प्यूपिल। और ये जो भाग बाहरी भाग दिख रहा है उसी को हम लोग बोलते हैं आइरिस यानी कि परितारिका। तो आंखों का रंग तुमने बहुत लोगों का देखा होगा, किसी का भूरा होता है, किसी का हरा होता है, किसी का नीला होता है। तो जो आंखों का रंग होता है वह किसके द्वारा होता है? आइरिस के द्वारा होता है। रंग किसके द्वारा होता है? आइरिस के द्वारा रंग होता है। यह कॉर्निया के पीछे स्थित होता है। यह एक गहरा वलयाकार पेशीय डायफ्राम है। तो ये क्या होता है? एक डायफ्राम की तरह काम करता है, एक पेशीय डायफ्राम की तरह कार्य करता है। और ये क्या करता है, ये जो तुम्हारा प्यूपिल है उसके साइज को छोटा या बड़ा करता है। तो यह पुतली के आकार को क्या करता है? नियंत्रित करता है। पुतली क्या हुआ पता है चला? पुतली ये हुआ, यहां देख सकते हो यह जो आंख है इसमें जो काला काला छोटा सा दिख रहा है यही है पुतली। आंख किसी का देखना तुम या अपना चेहरा देखना आईने में तो एकदम काला काला जो छोटा छोटा बिंदु रहेगा, देखो यहां पर दिख रहा है तुम्हें चित्र में, यही क्या है? पुतली है। ये देखो ये है पुतली, यहाँ जो बीच में काला काला दिख रहा है ना, यही क्या है? पुतली। और ये तुम्हारा जो है ये है परितारिका या आइरिस। तो आइरिस ही क्या करता है, वही पुतली के साइज को छोटा करता है या फिर क्या करता है, बड़ा करता है। आइरिस क्या करता है, पुतली के आकार को छोटा करता है या फिर क्या करता है, बड़ा करता है। तो कब यह पुतली के आकार को छोटा करता है और कब यह पुतली के आकार को बड़ा करता है, ये हम लोगों को यहाँ देखना है। तो बहुत ही आसान है। तो पुतली क्या हो गया, प्यूपिल क्या हो गया, यह परितारिका के वलय से बना एक रिक्त स्थान छिद्र है जो परितारिका के केंद्र में होता है और अभिनेत्र लेंस में जाकर खुलता है। तो यहां पर देखोगे कि यह प्यूपिल क्या होगा, कभी सिकुड़ेगा कभी बढ़ेगा। तो देखना इस तरीके से ये प्रकाश को क्या करता है, नियंत्रित करता है। प्रकाश को क्या करता है, नियंत्रित करता है। मतलब हमारे आंखों में कितना प्रकाश जाना चाहिए, हमारे आंखों में कितना प्रकाश जाना चाहिए, कम जाना चाहिए या ज्यादा जाना चाहिए, इसको कौन नियंत्रित करता है, पुतली नियंत्रित करता है। ठीक है, तो पुतली को कौन नियंत्रित करता है, उसको परितारिका नियंत्रित करता है।
तो परितारिका यदि पुतली का साइज बड़ा कर देगा तो ज्यादा प्रकाश आंखों में जाएगा, और परितारिका पुतली के आकार को छोटा कर देगा तो कम प्रकाश आंखों में जाएगा। तो अब चलो हम लोग सीखते हैं कि कब हमारे आंखों में कम प्रकाश जाना चाहिए और कब हमारे आंखों में ज्यादा प्रकाश जाना चाहिए। तो बहुत सिंपल सा चीज है। देखो, यदि तुम अंधेरे रूम में जाते हो तो अंधेरे रूम में तुमको ज्यादा प्रकाश चाहिए, तो अंधेरे कमरे में ज्यादा प्रकाश चाहिए तो पुतली का आकार क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा पुतली। और जब तुम प्रकाश में जाते हो, ब्राइट लाइट में जाते हो, तो बहुत ज्यादा चमक आने लगेगा आंखों में, तो उस टाइम में क्या होगा, उस टाइम में पुतली क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, जिससे कि तुम्हारे आंखों में प्रकाश क्या होगा, कम जाएगा। इस तरीके से देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर पुतली का साइज क्या हो गया, साइज क्या हो गया, बड़ा हो गया। और यहाँ पुतली का साइज क्या हो गया, छोटा हो गया। कब हो गया पता चल गया, पुतली का आकार जब छोटा होगा, जब क्या, यस, ब्राइट लाइट होगा तब। और पुतली का आकार बड़ा कब होगा, जब मतलब डीम लाइट रहेगा तब ये आकार छोटा हो जाएगा। अब चलो इसके बाद जो भाग है वह क्या है, क्रिस्टलीय लेंस है। तो तुम देख सकते हो यही है क्रिस्टलीय लेंस। तो जैसे कि यह लेंस है, तुम देख सकते हो यह लेंस है, ये कांच का बना हुआ है या किसी अन्य पदार्थ का बना हुआ है, लेकिन जो ये क्रिस्टलीय लेंस है यह कांच का नहीं बना हुआ है, ये जेली लाइक, जेली लाइक पदार्थ का बना हुआ रहता है। ठीक है, तो यहाँ देख सकते हो अभिनेत्र लेंस क्या है, एक लचीला और मुलायम पदार्थ से बना एक अपा, अपारदर्शी नहीं पारदर्शी उत्तल लेंस है। कैसा है ये, उत्तल लेंस है जो विभिन्न दूरियों से वस्तुओं को फोकसित करने के लिए अपना आकार बदलता रहता है। तो यह भी हम लोग देखेंगे अपना आकार कैसे बदलता है। तो पहले तो समझना है कि यह एक उत्तल लेंस है, दूसरा ये जेली लाइक पदार्थ से मिलकर बना होता है। ठीक है, ये सारी बातों को जान लो। यही है तुम्हारा लेंस, दिख रहा है कैसा लेंस है, उत्तल लेंस है। अब दूसरी बात हम लोगों को सीखनी है कि ये जो उत्तल लेंस है वह भी अपना आकार को बदलता रहता है, कभी पतला हो जाता है, कभी मोटा हो जाता है। तो आखिर वह कैसे होता है, क्यों होता है? तो वह होता है पक्ष्माभी पेशियों के द्वारा। किसके द्वारा होता है? पक्ष्माभी पेशियों के द्वारा। तो पक्ष्माभी पेशियां क्या करती हैं, इसके आकृति को बदलती है, कभी पतला कर देती है, कभी मोटा कर देती है। तो आखिर ये क्यों करती है वो हम लोग आगे पढ़ेंगे, अभी इसको हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं। समझ में आ गया? तो यह वस्तुओं के वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनाता है। लेंस क्या करता है, आंख में जो लगा हुआ है लेंस, वह वस्तुओं का कैसा प्रतिबिंब बनाता है, वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनाता है। देख लो वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनाएगा, जैसे फूल इस तरीके से है तो ये फूल को ऐसा प्रतिबिंब बनाएगा। ठीक है, तो तुम बोलोगे भला ऐसा प्रतिबिंब बनाया तो हमें तो सब सीधा सीधा दिख रहा है।
तो ऐसा ही प्रतिबिंब बनता है। रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? उल्टा। लेकिन हमारा जो मस्तिष्क है उसको क्या कर देता है? सीधा कर देता है। और फिर हम लोगों को वह जो चित्र है वह कैसा दिखता है? सीधा दिखता है। ठीक है, तो यही है पक्ष्माभिक पेशियाँ। नेक्स्ट जो तुमने देखा सिलियरी मसल इसको बोलेंगे। तो ये क्या करेगा? लेंस के आकार को बदलता रहता है अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट कहाँ पर है उस हिसाब से लेंस की आकृति को बदलते रहेगा। कभी लेंस पतला होगा, कभी लेंस मोटा होगा, जिससे कि हम लोग जहां खड़े हैं वहीं पर ऑब्जेक्ट को देख सके, क्लियरली देख सके। तो यह लेंस के आकार को क्या कर देता है? नियंत्रित करता है, कभी छोटा करता है, कभी बड़ा करता है। तो वो मैं पढ़ा रहा हूं, तुरंत पढ़ा रहा हूं अभी। इसके बाद देख सकते हो कचाप द्रव है। तो यह एक जेली जैसा पदार्थ का बना है जो अभिनेत्र लेंस और रेटिना से लेकर पूरे नेत्र गोलक में भरा रहता है। ठीक है, ये एक द्रव है जो कि भरा रहेगा आंख में। यह नेत्र गोलक के अधिकांश भाग को घेरता है, यह बात तुम याद रख सकते हो। तो यह नेत्र गोलक को क्या करता है? आकार प्रदान करता है। रेटिना तक पहुंचने वाले प्रकाश लेंस से होकर इसी द्रव से गुजरता है। इतनी बात तुम याद रख सकते हो। इसके बाद आता है रेटिना। तो यहाँ नेक्स्ट पार्ट देख सकते हो, वह क्या है? रेटिना। तो यहाँ तुम क्लियरली देख सकते हो यही है रेटिना। यहाँ चित्र में देख सकते हो ये क्या है, ये रेटिना है। रेटिना के एक भाग को देखोगे तो देख सकते हो यहाँ, यहाँ पर कैसे सेल्स अरेंज्ड हैं। रॉड सेल्स होते हैं, कोन सेल्स होते हैं, जो कि लाइट को डिटेक्ट करते हैं या कलर्स को डिटेक्ट करते हैं। यहाँ देख सकते हो लगे हुए हैं। तो यही है रेटिना, जहां पर क्या होता है, इमेज फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि ये क्या है, यह है सामने का भाग लेंस, और इसी लेंस से क्या करते हैं, कोई इमेज को बनाते हैं। कैसा इमेज होता है, वास्तविक होता है और उल्टा इमेज बनता है। तो कहां पर बनता है, रेटिना पे बनता है। तो यहां क्लियरली देख सकते हो कि मान लो यहां कोई ऑब्जेक्ट है, वह सीधा ऑब्जेक्ट है और उस ऑब्जेक्ट का यहाँ इमेज बना है। तो तुम देख सकते हो कैसा उल्टा इमेज बना है। ये देखो, ये ऐसा इमेज बना है उल्टा। ऑब्जेक्ट था सीधा, देखो ऐसे सीधा है, लेकिन इसका उल्टा इमेज बना है। किसके द्वारा बना है, इस लेंस के द्वारा बना है। तो यह जो इमेज है उससे हम लोग क्या बोलते हैं, वास्तविक बोलते हैं और उल्टा बोलते हैं। तो तुम यहाँ पर देख सकते हो क्लियरली इसके इमेज को। तो इस प्रकार से यहां पर तुम देख सकते हो रेटिना के ऊपर क्या होता है, रेटिना यानी दृष्टिपटल के ऊपर क्या होता है, बोलो, इमेज का फॉर्मेशन होता है। इसे दृष्टिपटल भी कहते हैं, मैंने बताया था। यह नेत्र गोलक का पश्च भाग है जो पर्दे का कार्य करता है, रेटिना कहलाता है। यह नेत्र का प्रकाश सुग्राही भाग है, लाइट सेंसिटिव पार्ट है। और यहीं से फिर जो भी सिग्नल है वह क्या होता है, ऑप्टिक नर्व के थ्रू कहाँ जाता है, ब्रेन में जाता है, और फिर हमारा जो दिमाग है उसको सेंस करके चित्रों को क्या करता है, सीधा बनाता है। तो अभी तुम सीधा सीधा चित्र देख रहे हो, लेकिन एक्चुअली में यहाँ रेटिना पे कैसा बन रहा है, उल्टा इमेज बन रहा है। रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब का प्रकृति वास्तविक एवं उल्टा होता है, ये याद रखो, बार बार मैं बता रहा हूँ। तो यह नेत्र लेंस द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब को पर्दे की तरह कार्य करता है। इसकी कोशिकाएं प्रकाश सुग्राही होती हैं, जो इस पर बनने वाले प्रतिबिंब का क्या करती हैं, उसको डिटेक्ट करती हैं। यहाँ देखो, यही प्रकाश सुग्राही क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर कोशिकाएं लगी हुई हैं। समझ में आ रहा है सारा चीज? तो इस तरीके से इसके बाद देख सकते हो यह है ऑप्टिक नर्व। जैसे मैंने दिखाया था ऑप्टिक नर्व के थ्रू यह तंत्रिका नेत्र गोलक के पश्च भाग से निकलकर मस्तिष्क के एक हिस्से से जुड़ता है, जिसके द्वारा हम लोग डिटेक्ट करते हैं कि फिर वहां पर क्या क्या चीज है, वो सारा वहां डिटेक्ट करते हैं। यह रेटिना पर बनने वाले प्रतिबिंब की संवेदनाओं द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचाता है। ठीक है, तो यहाँ पर अब एक चीज और मैं बता देता हूं लगे हाथ, ताकि तुमको नेत्र का जो स्ट्रक्चर मैंने बताया उसका फंक्शन बताया उसमें दिक्कत ना हो, और वह है समंजन क्षमता या फिर पावर ऑफ एकोमोडेशन। तो जैसे मैंने अभी तुम्हें कार्य बताया था किस चीज का, यहाँ पर ये जो मसल है, ठीक है, सिलियरी मसल जिसको हम लोग बोलते हैं, उसका कार्य मैंने बताया था कि ये क्या करता है, नेत्र लेंस को या तो पतला करता है या तो मोटा करता है। देख सकते हो यहाँ नेत्र लेंस को ये पतला कर रहा है और यहाँ पे क्या कर रहा है, मोटा कर रहा है। तो ये क्यों ऐसा करता है, तो जरा समझो। बात यह है कि जब भी इमेज बनना है यानी कि प्रतिबिंब बनना है तो वह रेटिना पर ही बनना है, तभी हम कुछ चीजों को देख पाते हैं। यदि रेटिना के पहले इमेज बनेगा या फिर रेटिना के बाद बनेगा तो हम चीजों को नहीं देख पाएंगे। सीधा सा मतलब है कि जो प्रतिबिंब बन रहा है वह रेटिना पर ही बनना चाहिए। कहां बनना चाहिए? रेटिना पर ही बनना चाहिए। और तुमने पढ़ा है पीछे चैप्टर में कि उत्तल लेंस के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है, यदि अलग-अलग स्थानों पर ऑब्जेक्ट रहेगा, अलग-अलग स्थानों पर यदि कोई बिंब है, यदि कोई वस्तु है, तो उसका प्रतिबिंब अलग-अलग स्थानों पर बनता है। यदि तुमने नहीं पढ़ा तो ये तुम्हें समझ में नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं समझ में आएगा। तो पहले उसको जाके पढ़ लो कि उत्तल दर्पण में कैसे कैसे प्रतिबिंब बनता है। तो तुम देखोगे कि उत्तल लेंस में जो प्रतिबिंब बनता है, अलग-अलग स्थानों पे रखने पे वह प्रतिबिंब अलग-अलग बनेगा। जैसे कि मान लो, एक मैं उदाहरण दे रहा हूं, यदि यहां पर ऑब्जेक्ट है तो मान लो कि यहां पे बन रहा है, लेकिन यहां पे यदि ऑब्जेक्ट है तो यहां पर प्रतिबिंब बनेगा। यहां ऑब्जेक्ट रख दिया तो यहां प्रतिबिंब बनेगा, यहां ऑब्जेक्ट को रख दिया तो यहां प्रतिबिंब बनेगा। और मैंने क्या बताया कि यदि ऑब्जेक्ट को हटाया जाए, अलग-अलग स्थानों पे रखा जाए तो प्रतिबिंब अलग-अलग जगह बनेगा, तब तो यहाँ रेटिना पे इमेज नहीं बनेगा, प्रतिबिंब नहीं बनेगा। यानी कि रेटिना पर वहां पर तुम्हारा प्रतिबिंब नहीं बनेगा तो तुम्हें कुछ दिखेगा ही नहीं। ठीक है, तो अब इसके लिए क्या व्यवस्था है कि तुम यहाँ पर खड़े हो, पास की चीजों को भी देख रहे हो, वहाँ की चीज को भी देख रहे हो, दूर के चीजों को भी देख रहे हो, यानी ऑब्जेक्ट लगातार बदल रहा है। अभी ऑब्जेक्ट यहाँ है, देखो यहाँ मैं देख रहा हूं तो ऑब्जेक्ट यहाँ है, यहाँ भी मैं क्लियर देख पा रहा हूं। कैमरा पे देख रहा हूं तो वहां ऑब्जेक्ट वहां चला गया। अब मैं दूर देख रहा हूं दीवार के पीछे एकदम, तो वहां ऑब्जेक्ट चला गया, उसको देखना है। तो जिस चीज को हमको देखना है वही ऑब्जेक्ट है, यह ध्यान दो, जिस चीज को हम देख रहे हैं वही क्या है, ऑब्जेक्ट है। और उसको साफ-साफ देखने के लिए हमेशा उसका इमेज कहाँ बनना चाहिए, रेटिना पे बनना चाहिए। तो ऑब्जेक्ट का तो पोजीशन लगातार बदल रहा है, मैं यहाँ खड़ा हूं, ऑब्जेक्ट का पोजीशन अभी यहाँ था, अभी देखो वहां है, अभी वहां चला गया, देखो, तो भी मैं देख पा रहा हूं। किसके कारण देख पा रहा हूं, यहां पक्षमाभी पेशियों के द्वारा, क्योंकि ये पक्षमाभी पेशियां क्या कर रही हैं, ये लेंस के लेंस के साइज को छोटा बड़ा कर रही हैं, यानी कहीं पतला कर दे रही है, कहीं मोटा कर दे रही है, जिसके कारण मैं जहां हूं वहीं पे हूं। मेरा देखो यहां पर लेंस का आकृति बदल रहा है और वहां का चीज हम देख मैं देख पा रहा हूं, अब वहां मैं देख पा रहा हूं, क्योंकि मेरी पक्षमाभी पेशियां मेरे नेत्र लेंस के आकृति को क्या करती जा रही है, बदलते जा रही हैं। यानी कि तुम जहां हो वहीं से अलग-अलग स्थान के ऑब्जेक्ट को यदि देखना चाहते हो तो पक्षमाभी पेशियां क्या करेंगी, नेत्र लेंस के आकृति को बदलेंगी, ताकि हमेशा जो इमेज बने वह रेटिना पे बने। और इसी को बोलते हैं समंजन क्षमता। इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, समंजन क्षमता। तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है कि क्या बात हो रहा है तो दूर रखो ऐसे बुक को, अब पास लाते जाओ, पास लाते जाओ, पास लाते जाओ, एकदम पास लाओ, और तुम एकदम सोचो कि क्लियरली इसको पढ़ना है, तो तुम देखोगे कि तुम्हारे आंखों में कुछ खिंचाव होगा, और वह जो खिंचाव है वो कौन खिंचाव पैदा कर रहा है, यही कौन, पेशियां, पक्षमाभी पेशियां वो खिंचाव पैदा कर रहा है, जिससे कि तुम यहां पर साफ-साफ देख सको। तो वो खिंचाव क्या करता है, वह खिंचाव या तो इसको मोटा करता है या तो इसको पतला करता है। तो यदि ये खींचेगा तो ये मोटा होगा, और ये रिलैक्स होगा तो ये क्या होगा, पतला होगा। ये भी याद रखना, यदि ये रिलैक्स होता है, पक्षमाभी पेशियां यदि शिथिल होती हैं तो ये लंबा होगा, और पक्षमाभी पेशियां यदि वो खिंचाव पैदा करती हैं तो वो क्या हो जाएगा, मोटा हो जाएगा। इस बात को तुम याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, इसे ही हम लोग बोलते हैं नेत्र की समंजन क्षमता। इसे ही हम लोग क्या बोलेंगे, नेत्र की समंजन क्षमता। अभी नेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपने फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, समंजन क्षमता कहलाता है। तो फोकस दूरी को बढ़ा रहा है, घटा रहा है। अरे भाई, जब लेंस पतला हो रहा है या मोटा हो रहा है तो उसका फोकस दूरी या तो बढ़ रहा है या तो क्या हो रहा है, घट रहा है। और इस प्रकार से वो सामंजस्य स्थापित कर रहा है कि चीजों को, चीजों का जो इमेज है या तो दूर है या तो पास या तो बहुत पास है, उसका इमेज कहाँ बन सके, रेटिना पे बन सके। यही यहाँ पर कहा, क्या कहा जाएगा, इसका समंजन क्षमता कहा जाएगा।
तो क्या हम लोग सभी जगह की चीजों को साफ-साफ देख सकते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। यदि 25 सेंटीमीटर तक कोई ऑब्जेक्ट है तो उसको मैं साफ-साफ देख सकता हूं, लेकिन यदि पास लाया जाए तो वो साफ-साफ किसी भी व्यक्ति को नहीं दिखेगा, एक वयस्क व्यक्ति को वो साफ-साफ नहीं दिखेगा। यानी कि आंख की भी कोई क्षमता है। तो यहाँ देखोगे 25 सेंटीमीटर से अनंत तक की चीजों को हम लोग उसको देख सकते हैं, यही नेत्र की क्षमता है। यदि 25 सेंटीमीटर से पहले किसी चीज को लाया गया तो हम लोग को साफ-साफ यहाँ नहीं दिखेगा, साफ-साफ नहीं दिखेगा, ठीक है। तो यही है तुम्हारा नेत्र की क्षमता। तो यहाँ पर अब दो चीज समझना है, निकट बिंदु किसे कहेंगे और दूर बिंदु किसे कहेंगे। तो निकट बिंदु देख सकते हो, वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी गई कोई वस्तु बिना किसी तनाव के अत्यधिक स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है, उसे हम लोग क्या कहेंगे, न्यूनतम दूरी के निकट बिंदु कहेंगे। और ये कितना है, लगभग 25 सेंटीमीटर है। एक नॉर्मल आई के लिए, एक नॉर्मल ह्यूमन आई के लिए, वयस्क के, यह 25 सेंटीमीटर है। 25 सेंटीमीटर तक का चीज तुमको साफ साफ दिख रहा है, एकदम बढ़िया आंख है। अब मान लो कि तुमको प-, तुमको 30 सेंटीमीटर पर कोई चीज दिख रहा है, तब तुम्हारा आंख में गड़बड़ है, तो वो हम लोग आगे पढ़ेंगे कि क्या उसको कहते हैं। फिर दूर बिंदु है तो दूर बिंदु अनंत मानते हैं हम लोग। दूर बिंदु क्या मानते हैं, अनंत। तो वह दूरतम बिंदु जिस तक कोई नेत्र वस्तुओं को सुस्पष्ट देख सकता है, वह नेत्र का दूर बिंदु कहलाता है। सामान्य नेत्र के लिए अनंत होता है। समझ गए? तो ये था तुम्हारा आंख और आंख का स्ट्रक्चर।